शराद करम में तुलसी का बहुत अधिक महतु बताया गया है धार्मिक गरंतों के नुसार अध्याद्मिक कारियों में पवितरता और दो समाप करने के लिए तुलसी का प्रियोग बेहद ही लाबकारी होता है श्राद पक्स में तुलसी का एक उपाय बहुत लाबदाएक है जोतिस सास्त्र के नुसार इस उपाय को घर पर रहकर करने से ही तरपन के समान फलपरात हो जाता है श्राद पक्स आ रहे हैं तुलसी के इस उपाय को जानने के लिए हमने अरद्वार के जोतिसी पंडिस स्रेदर सास्त्र से बाचित की उन्होंने लोकल एटिन को क्या कुछ कहा है सुनिए श्राद पक्स आ रहे हैं सोलह दिन का पकवाड़ा होता है उसमें एक जो पित्रों को प्रसंद करने के लिए उनको मुक्ती दिराने के लिए जो एक उपाय ऐसा है जो बहुत ही भली भूत होता है जैसा ही हमारे आगन में घर के बाहर तुलसी विद्यमान है वहां जाकर के तुलसी की जड़ में एक कटोरी तुलसी की जड़ में रख करके और अपने हाथों में स्वच जल लेकर के उस कटोरी में लगभग साथ बार उस जल को अपने हाथ के द्वारा पहले हाथ में डाल क करके अंगुठे के द्वारा वह जल धीरे धीरे उस कटोरी में चला जाए और इस प्रकार दख्रम साथ बार होना चाहिए और हमारा जो मुख्य है वह जक्सिंड दिसा में हो और इसके तरिक्त जो एक मुख्य बात यह है भगवान शीव का एक मंत्र का भी जाप करें ओमन में या और पिक हो साथ करने से हमारे जो जैसा चरपण करते हैं या उन गंगा की जाने में पृत्रों को भी सक्षाव!!" यह उपाई उन लोगों के लिए है जो गंगा की किनारे या अन्य स्थान पर जाने में एसमर्थ अपने घर पर ही इस उपाय को करने से उनको पित्रों को प्रसंद करने में एक स्विधा भी होगी और उसका लाग भी होगा और उनके पित्रों की सांती अवश्य होगी तो ऐसा करने से हमारे पित्र सांत होंगे और यधायोग्य हमको आशिरवाद मी देंगे जैसा कि 16 जिन तक पित्र हमारे प्रतिवर होते हैं और वह प्रसंद जिद्धों करने अपने लोक में लोट जाएंगे